Hello my dear students, how are you? इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं बच्चो ब्रीधिंग रेट के बारे में और ये चक्टर है आपका 5th Okay, so देखिए Increasing breathing rate तो बच्चो हमारे जो breathing rate है पहले तो आपके ये पता होना चाहिए ये ब्रीधिंग रेट क्या होती है देख बच्चो, breathing क्या होती है सांस लेना आप सांस लेते हो, छोड़ते हो है ना, ये है breathing ब्रीधिंग rate का मतलब क्या है बच्चो अगर हम ये देखें कि एक मिनिट में आप कितनी बार सांस ले रहे हो कितनी बार छोड़ रहे हो है ना, इसको कहते हैं breathing rate बच्चो आपने इनूटिश करें किया होगा कि जो हमारी breathing rate होती है जो सांस लेने की rate है वो बढ़ भी जाती है और कम भी हो जाती है है ना, जैसे मालो आप normally बैठे हुए हो तो सांस आराम से चलेगी breathing लेकिन अगर मैं आप से कहूँ कि अपने जगे पर 20 वार जंप करो तो उसके बाद क्या होगा आपकी breathing rate क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी इसी चीज़ के बारे मैं आप बढ़ने वाले हैं जब बच्चो कोई भी गेम आप खिलोगे तो आपको दोड़ना पढ़ता है बढ़ना पढ़ता है जम करना पढ़ता है राइट जो आपडोर गेम होते हैं उनमें है ना वेन वी रन वेरी वार्ट जब हम बहुत तीज ढ़ते हैं दैन आवर ब्रीधिंग b-r-e-a-t-e-h-i-n ब्रीधिंग रेट इंक्रीज़ तो हमारी जो बढ़ जाती है तो यहां पर कुछ एक फुडीज दे रखी है करने के लिए सिट रिलाक्स हाराम से बैठना है और ब्रीथ नॉर्मली और आम से सांस लेना है नॉर्मन तरीके जैसे लेते हैं प्लेश यूर फिंगर्स इन फ्रेंट फॉर नॉस्ट्रिल्स नॉस्ट्रिल क्या ह अब अपनी यूगलियों को नॉस्ट्रिल के पास रख कर कि आप आराम से फिल कर लोगी है ना सांस अंदर जाते हुई बाहर आते हुई पता चल जाएगा अब अपनी जगे पर दस बार बार 10 से 12 ताइमस आपको जंप करना है और फिर दबारा से फिल करना है तो आपको क्या मैसूस होता है तो बच्चों आपको पता चलेगा कि आपकी सांस जो है जो ब्रीधिंग रेट है वो जल्दी जल्दी चलने लग जाएगी आपकी सांस से पहले जो चल नहीं थी पहले देरी देरी चलने थी जब आप नर्मल बैठे हुए थे जब जंप किया आपने तो आपकी सांसे तेज हो जाती है आपकी ब्रीधिंग रेट बढ़ जाती है इसके लाबा और भी होता है बच्चों आपकी जो सांसे वो कैसे हो जाती है गरम हो ठीक है हो जाती है थोड़ी बहुत इन बिच कंडिशन ता एयर यू ब्रीधिन ब्रीधिस लाइटली हो ठीक है एंड वैन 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 इडिट इस कोल्ड ठीक है ब्लू एयर फ्राउम यूर माव थ्री तू फूर ताइम्स इन एन एंपटी ग्लास और ओर अन दा मिरर तो क्य भी जाइट ले रहे हो ठीक है आपको क्या करना है क्या क्या करना है तो इस आप देखोगे तो क्या होगा कि जो ग्लास इस उसके अगर आप ऐसे करते हो तो उसमें से आपका फिर चेहरा देखो तो कुलियरली दिखाई नहीं देता है वो कैसा हो जाता है थोड़ा सा बिलर्ड हो जाता है ना You must have seen that sometimes the glass and mirror surface becomes blurred तो कैसा हो जाता है बिलर हो जाता है this is because यसा क्यों होता है there is moisture in the in our breathe क्यों क्यों कि बच्चो यानि कि जो आप सांस बाहर छोड़ते हो उसमें क्या होती है थोड़ी सी नमी होती है which condensed जो की ठंडी हो जाती है on the cool surface ठंडे surface पर जैसी वह हम हवा जो है बाहर निकालेंगी तो वह ठंडी हो जाती है we can do many activities by blowing air तो हम मुह से हवा दे करके बाहर निकाल करके कई तरह की चीजें कर सकते हैं तो आपको पता होगा कई instrument ऐसे होते हैं जो मुह से बसते हैं जो को बांसरी होती है कि है ना कितनी अच्छे आवाज उसके निकलती है है ना तो वो तो मुह से बसती है है ना इसके लाब और भी कई instrument होते हैं है ना चरो देखते हैं आगी तो देखो उच्छो थिंक एंड आंसर दा हो लाइं क्वेश्चंस वेदर फायर कैन वी लाइट अप क्या आग बढ़ाई जा सकती है जलाई सकती है हायर और तीज बाई ब्लूइंग येर फूंक मार की ब्लूइंग येर क बढ़ा हो गाउं तो जा आउग के बढ़ां कि आपने जाती है तो उसमें जैसे हम अग कम जलती है तो उसमें ये फोक ना होता है उससे हवा दिए तेजी से बढ़ जाती है ना तो बेदर फाइर कैन बी पोट आउट बाइंग येर थुरू दूदम आर फूं माॉट ओकी से हवा भारगे बाहर करके क्या आठ जलाई जा सकती है बाहर नकाला जा सकती है है विछ इंस्ट्रुमेंट रार सिज्ट बजने वाले हैं जोकि हम से बज़ाए जाते हैं यहां तो देखो बच्छो यहां पर बहुत इंट्रेस्टिंग चीज दे रखी आपने टेलीफॉन बनाया होगा है ना दागी लगा करके टीक एन एंपीटी रियल ऑफ दे थ्रेड एंड क्लोज वन साइड ऑफ इस्टिकिंग की पेपर ओनिट है ना किस तरह से तो इसके लिए मैं काम करूंगा आपको एक वीडियो बेज दूंगा है ना तो आप देख लोगे उसमें किस तरह से जो है एक टॉय बनाया जाता है और हो सकता है आप जातर बच्चे जानते भी हों कि किस तरह से उसको बनाया जाता है ना चलो अब आगे पड़ते हैं ही तो बच्चो आप अपने स्कुल में हो तो दो से तीन राउंड उसके लगाईए तो बच्चो एक मिनिट में कितनी बार आपकी सांसें चलती है तो आपको कोई अंदर लगता है क्या जब नॉर्मल आप बैठे थे तो उसकी सांसों की रिट अलग थी जो नम्र ऑफ ब्रिइंग कांट थी वो अलग थे और प्लेगराON में चल कल लगाने के बार बीरिज़िछ अलग हो गई है तो नम्र आप ब्रिइंग कांट भी अलग हों गई बढ़ गए हों गई, तो टूटल कांट और break has increase उर decrease ठीक है यह healthy person breathes normally 15 to 20 times in a minute बच्चो नॉर्मली एक healthy person है और वो normal बैठा हुआ है कोई ऐसा कोई मैनत का काम नहीं कर रहा है ठीक है तो उसकी 15 से 20 बार याने 15 to 20 times उसकी breathing होगी ओके breathing count होगा बट लेकिन when we run जब हम दोड़ते हैं खेलते हैं वॉक करते हैं very fast तो क्या होता है अबर breathing rate increases तो यह breathing rate बढ़ जाती है तब यह love work double पहुंच जाती है ठीक है न मेजर the size of your chest चीस्ट मतलब बच्चो आपको जो सीना होता है उसकी size को नापना है मेजर करना है with a measuring tape measuring tape से then उसके बाद inhale air फिर सांस वरनी अंदर with a force पूर उतरह से सांस अंदर खिंच लेती है ना ऐसे and ask your friend to measure your chest again और chest को दुबारा से measure करने के लिए बोला है friend को similarly measure the chest of your other classmates also ठीक है तो दूसरी जो classmate से उनका भी measure करना है does the size of the chest increases after the inhalation of ear तो बच्चो आप notice करोगे कि अंदर अगर आप सांस बल लेते हो तो आपके chest की size बढ़ जाती है in the end sing these lines in rhymes with your classmate और लाश्ट में फिर ये line गानी है games make us energetic energetic का मिदलब क्या है बच्चो गेम्स किलने से हमारे अंदर कह रहती है energy रहती है ठीक है ना games make us healthy and beautiful और games किलने से क्या होगा आपका body एक दम fit रहेगा अच्छा लगेगा आप खुशंदर लगोगी games teach us to be skillful और games खिलने से बच्चों हमें कई तरह की skills हमारे अंदर आ जाती है ठीक है जो हमारी life में काम आती है आगे games do not discriminate और बच्चों games खिलने से भेदवाव नहीं होता है क्योंकि games आप खिलते हो तो अपने दोस्तों के साथ खिलते हो दोस्त कोई गरीब होता है कोई अमीर होता है कोई नीची जाती का होता है कूँची जाती का होता है तो games में कोई इन चीज़ों का कोई ध्यान नहीं बाइचारा तो और गेम्स खिलनेज क्या होता है बच्चों बाइचारे की भावना प्यादा होती है दा नेम्स अफ सम वेरी तीलिंटेड स्पोर्ट्स पर्सन हूँ मेड अस प्राउड विद दियर अचीब्मेंट्स और बच्चों कुछ हमारे देश के ऐसे भी लोग हैं जो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे थी ठीक है और उन्होंने जो है देश का नाम प्राउशन किया जैसे इन श्विमिंग में कौन से थी बक्ती शर्मा और आर्चरी में आर्चरी आप जानते हो बच्चों जो निशानेवाजी होती है न उसको कहते है ठीक है धनश चला करके वो तीर चला करके लिंबाराम और रैसलिंग में बच्चों रैसलिंग आप जानते हो ठीक है जो क दे रहे हैं इसमें से कौन से गेम में आपको अच्छा लगता है तो इसी की साथ बच्चों आपका चाप्टर होता है फिनिश तो अब इसके कोशन आंसर का टाइम है तो आम इसके कोशन आंसर जो है आपको में भीज दूँगा आप इसको वर्क करके सायंड कर देना मेरे वाट्सअप नमर पर ओकी स्टुडेंट्स मिलते हैं कल तब तक के लिए बाई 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 एंटेकिए